नमस्कार दोस्तों, अब एक बार फिर आ गए हम एक नई समस्या लेके। समस्या ये है कि अभी हम लोग खड़े हुए हैं laxmi nagar मेट्रो स्टेशन के पास। आप देखिए, ये है laxmi nagar मेट्रो स्टेशन और ये बीच में आप जो देख रहे हैं ये रेलिंग लगी हुई है, ये पौधे लगे हुए हैं और बीच में रेलिंग है। इस इस टाइम हम हैं वी थ्री एस मॉल के पास, निर्माण विहार मेट्रो स्टेशन। देखिए यहाँ भी रेलिंग लगी हुई है, पौधे लगे हुए हैं। ठीक है, अब सारा खेल जो है यहाँ से शुरू होता है। अभी कोई ट्रैफिक नहीं है, ये सुबह आठ साढ़े आठ बजे का टाइम है। मैंने दोनों टाइम इसलिए रिकॉर्ड किया। अब देखिए यहाँ से क्या हुआ, ये रेलिंग हट गई है। रेलिंग हटने का नुकसान ये हो रहा है कि देखिए अब हर जगह से लोग निकल रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, गवर्नमेंट ने बीच बीच में बनाई हुई है जगह निकलने के लिए, लेकिन जब रेलिंग हटी हुई है तो जहाँ से आदमी चाहेगा वहाँ से निकल जाएगा। अब देखिए मौलाना साहब निकले, इसके बाद ये लोग खड़े हुए हैं। अब ये जगह है जहाँ से लोगों को निकलना चाहिए, लेकिन जब रेलिंग है ही नहीं तो कैसे लोग करेंगे? जहाँ से मन करेगा फिर वहाँ से निकलेंगे। अब इसका नुकसान देखिए क्या हो रहा है। ये देखिए जहाँ मन कर रहा है लोग निकल रहे हैं। ये देखिए हर जगह से लोगों ने रास्ता बना लिया। ठीक है, पौधे भी ख़राब हो रहे हैं कि जहाँ से निकलेंगे लोग पौधों को दबा के निकलेंगे। देखिए ये निकले लोग। अब ये देखिए ये आ गया साढ़े छः बजे शाम का टाइम है। अब ये अब देखिए ट्रैफिक बढ़ा यहाँ पे। अब हो क्या रहा है, लोग निकलते हैं, गाड़ियाँ रुकती हैं। देखिए लोग गाड़ियाँ रोक रोक के निकल रहे हैं। ये देखिए अब ये सारा ट्रैफिक यहाँ से बढ़ना शुरू होगा। अब देखिए टाइम जैसे जैसे बीतेगा, ये देखिए अब यहाँ से रास्ता नहीं है फिर भी लोग निकल रहे हैं। ये देखिए यहाँ से रास्ता नहीं है, अब ये लोग निकले यहाँ से, देखिए। ठीक है, अब ये टाइम देखिए धीरे धीरे बढ़ेगा। अभी साढ़े छः बज रहे हैं। अब ये भाई साहब देखिए साइकिल उठाई, ये सीधे निकाली और आधी साइकिल पूरा आधी रोड में रख दी है कि भाई अब क्या होगा इससे, गाड़ियाँ स्लो होंगी, इन लोगों को देखेंगे लोग ये रेलिंग पे खड़े हुए हैं। अब ये गिर जाएं, कुछ हो जाए, इनको चोट लग जाए। ये देखिए गाड़ी साइकिल आधी निकाली हुई है। ये देखिए अब ये गाड़ियाँ स्लो हुई ना। अब ये यहाँ पे ये दिक्कत हो रही है कि ट्रैफिक ये सारा स्लो हो गया है। अब पता नहीं गवर्नमेंट ने यहाँ की रेलिंग क्यों निकाल दी। पेड़ों को भी नुकसान हो रहा है और लोगों के ऊपर तो है ही, किसी का एक्सीडेंट भी हो रहा है। कई बार यहाँ पे लोग गाड़ियों से टकराए, बहुत से एक्सीडेंट यहाँ हुए हैं। अब ये देखिए ये अभी ट्रैफिक ठीक है यहाँ। अब देखिए यहाँ से निकलने के लिए ताल लगे हुए हैं, यहाँ से लोग फंस जाएं, गिर जाए, कुछ एक्सीडेंट हो जाए, सब राम भरोसे है। ये देखिए अभी फ़िलहाल में अब सात बज गए हमारे। अब देखिए अब अब मेन ट्रैफिक यहाँ सात बजे से लेके दस बजे तक देखिए क्या हाल हो जाएगा धीरे धीरे। अब ये भाई साहब ने यहाँ देखिए अपना दरबार बना लिया है।
ये देखिए बैठे हुए हैं दरबारी, क्या मतलब है बताइए यहाँ इसका बैठने का। ये देखिए ये पौधे यहाँ पूरे पौधे लगे हुए थे, पहले रेलिंग थी लेकिन सब लोगों ने तोड़ तोड़ के, अब जहाँ से भाई निकलेंगे तो लोग यही करेंगे। देखिए कैसे निकलते हैं लोग, ये रोड पार करते हैं। अब ये सब तार भी, बिजली के तार भी बिछे हुए हैं, आप यहाँ देखेंगे। ये देखिए पूरे पौधे बेकार हो रहे हैं सब। ये देखिए रे बिजली के तार हैं, अब कैसे लोग पार करते हैं। अब देखिए यहाँ पे सारा खेल। ये बंदे आए, ये देखिए बंदे एंटर हुए यहाँ पे, ठीक है। ये आपका laxmi nagar, ये देखिए ये गाड़ी रोकी, एक बंदा रुक गया, नहीं जा पाया, गाड़ियाँ लेकिन देखो स्लो हो गई, ठीक है। ये बंदा आया, अब फिर गाड़ी स्लो हो गई। ये देखिए पूरा ट्रैफिक स्लो है, बंदा एक खड़ा हुआ है पहले से निकलने के लिए। ये देखिए कूदा, ये निकला, गाड़ी ये वाली रुकी, स्लो हो गई। देखिए ये हीरा स्वीट्स के सामने का टाइम है। देखिए ये, ये देखिए ये लड़की आई, गाड़ी रुकी, ठीक है। अब ये निकलेंगी, देखिए ये देखिए ये निकली, गाड़ी स्लो हो गई, ट्रैफिक तो हो गई। अब कुछ महानुभाव ऐसे भी खड़े हो जाते हैं, देखिए खड़े हुए हैं बिना मतलब के, आगे खड़े हो जाओ भाई साइड लगा के। ये देखिए फिर आए, ये कूद गए, देखिए कितने झटके से कूदा, यदि गाड़ी बेचारा तेज करता तो यहाँ ढेर हो गए होते। ये देखिए अब ये खड़ी हुई हैं। इस तरह से यहाँ का ट्रैफिक ये स्लो हो रहा है सारा। ये रेलिंग सारी हटा दी गई है यहाँ से बिना मतलब की, पौधे भी बेकार हो रहे हैं। ये देखिए कैसे लोग कूद कूद के निकलते हैं। अब यहाँ तो गवर्नमेंट को यहाँ पे जेबरा क्रॉसिंग बनानी चाहिए या रेलिंग दोबारा से लगा दें। रेलिंग लगाने का फ़ायदा ये होगा कि कम से कम यहाँ के पौधे भी सुरक्षित रहेंगे, लोग इस तरह से पार कर रहे हैं उससे भी बचेंगे। अब देखिए ये खड़े हैं, ये देखिए ये रोके, ये निकल गए, ठीक है। अब इस तरह क्या हो रहा है, ये यहीं पे नहीं हो रहा, आगे का ट्रैफिक भी इसी तरह वो हो रहा है। लोग वहाँ से निकल रहे होंगे, गाड़ी स्लो हो जा रही, यहाँ निकल रहे हैं फिर स्लो हो जा रही। ये देखिए ये पूरी फैमिली यहाँ से निकल रही है। देखिए इस तरह ये धीरे धीरे एक एक थोड़ी थोड़ी गाड़ी रुक रुक के पूरा ट्रैफिक बढ़ता है। ठीक है आगे रेड लाइट है मानते हैं, बट ये भी एक वजह है और बड़ी वजह है ये। ये देखिए अभी साढ़े सात बज चुके हैं। ये देखिए ये पूरी रोड तो है ही, यहाँ से लोग निकलते हैं। अब ये पौधे भी देखिए अब सारे बेकार हो रहे हैं। ये देखिए निकले लोग। तो इस तरह से ये पूरा छः बजे साढ़े छः से शुरू होता है, दस ग्यारह बजे तक ऐसा ही चलता रहेगा ये। ये देखिए पूरे हॉर्न इतने बज रहे हैं, इतना शोर है, कोई देखने वाला नहीं है भाई। लोग यहाँ भी तो इंसान ही रह रहे हैं।
ये देखिए खड़े हुए हैं लोग, कब कूद जाएंगे कुछ पता नहीं होता। ये देखिए वहाँ से भी लोग आते हैं, यहाँ से भी लोग जाते हैं। इस तरह ये ट्रैफिक स्लो हो रहा है। अब देखिए ये रुक गए, वो गाड़ी रुक गई, ठीक है। इसी तरह फिर वो गाड़ी, ये देखिए आगे से आ गए, ये इधर से आ गए, कुछ भी चल रहा है। ये देखिए, ये देखिए इस तरह स्लो हो रहा है ट्रैफिक। ये देखिए मैं ऊपर से आपको दिखा रहा हूँ पूरी गाड़ियाँ, कुछ गाड़ियाँ तो चलो साइड में लगी हैं, कुछ बीच में है, बट ये मेन वजह है कि देखिए कैसे लोग निकल रहे हैं, आ रहे हैं। इससे ट्रैफिक, पूरा ट्रैफिक वहाँ तक जाम है, ये निर्माण विहार तक। तो सरकार को इस ओर ध्यान देना चाहिए। धन्यवाद।